क्यों वेलकम टुदी क्लास कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोगों की बोर्ड एक्जाम के तैयारी बढ़िया चल रही होगी और बाकी दूसरी चीजे भी जो लाइफ में होती है वो भी बढ़िया चल रही हूँ नहीं चल रही है तो हो जाएगा पैंशन देड़ना ठीके अब आप सभी लोग जो मुझसे डिमांड कर रहे थे कि मायम आप टीचिंग अप्टिट्यूट का पेपर लेकर क्या आई है जो 2023 में आया है नसी इटी के है ना इंटीग्रेटेड बी एट कोर्सेस की जो एक्जाम होई थी एक्जाम उसमें टीचिंग अप्टिट्यूट क सेक्षन आप देख पारें हुए है नाम भी लिखा है ठीक है ट्वंडी कोशन आते हैं और हर एक कोशन फोर्माक का होता है मतला टोटल यह एक्टी माक्स का पोश्चन है आपका ठीक हो जाता है बहुत इससे रिलेटेड जितने भी नोट्स है मैं आप लोगों के साथ पहले मैं लोग है हम यह कॉशन देखने वाल Guinea है तू यह कॉशन नंबर 1 बटमे कॉशन नंबर 20 आपको स्टाट तो चलते हैं कौन से पेज हमें हमें बर 20 होने सक आसे हम के बच्चे का पर नहीं जाना है तू kilow शुरु प्र सही सह हैं आपको साथी साथ समझाती जाओंगे तो question number 20 में हमसे पूछा गया है which of the following statement is false with reference to language? ये जो चार statement ही इनमें से एक statement false है, गलत है वही आपको पहचाना है यहाँ पर पहला है man is gifted with the speech, ये तो सही है, हमें gifted है speech की जो कह सकते है equality, few words are also gifted with the speech language helps in the transmission of culture, words are used to control behavior तो दीखे, man is gifted with the speech, language helps and transmission of culture, एक generation से दूसरी generation में culture का transmission, language के थो ही होता है है ना, words are used to control behavior, words behavior को control करने के लिए यूज की जाते है, ये भी बात सही है but इसमें गलत क्या है ना ये जो second statement है bird वाला, ये statement ये गलत है, तो वही हमारा सही option होगा बोल रहे है, birds क्या speech कर सकते क्या बोल सकते, नहीं birds mimic करते नकल उताते, ये speech की quality gifted नहीं है I hope it's clear, तो option number two, जो है इसका सही answer होगा, चलते हैं, 19 पर, इंगलिज दोनों में देखे, याँ देख पा रहे होगे this calculator can be diagnosed by, और देखे, जो हमने expected question दिये थे exam के पहले, उसमें से ये question है है ना, चलिए बात करते हैं, this calculator क्या है, भई, mathematics में कुछ basic problems बच्चों को आती है और ये majority of students में होती है, है ना, numbers की sequencing ना समझ पाना क्या operation लगाना है pattern ना समझ पाना ये dyscalculia के अंतरगत आती है, ये एक तरीकी की disability होती है हम ये कह सकते है ठीक, तो dyscalculia can be diagnosed by, पूछ रहे हैं कि कौन इसको diagnosed by क्या सिर्फ teacher कर सकते हैं क्या school का principal कर सकता है क्या सिर्फ parents कर सकते हैं team of educationalist and psychologist only, अब देखे, अगर teacher बहुत अच्छा observer भी है अपने student का तो उसे भी पता पढ़ जाएगा school principal तो कहीं से कहीं तक उनका लेना देना बच्चों की teaching सब होता नहीं है parents जो अपने बच्चों पर बहुत ज़्यादा धिहान देते हैं उनके साथ regular practice में participate करते हैं लेकर के बेठते हैं कहां चलो भी पढ़ाई करनी है वो भी इसको identify कर सकते हैं बढ़ हमें exam में best option चूज करना होता है तो according to given option जो team of educationalist and psychologist only हम यहाँ पर चूज करेंगे हलाकि teacher भी हो सकते हैं कई बार कई बार parents भी हो सकते हैं बढ़ सही option क्या होगा team of educationalist and psychologist क्योंकि वो अलग-अलग test करके इसको confirm कर सकते हैं कि हाँ भाई इस बच्चे को dyscalculia है right next question which among the following is a prerequisite for any scientific discovery किसी भी वैज्ञानिक खोज के लिए prerequisite मतलब सबसे पहले क्या पता होना चाहिए या किस चीज की जरूरत है ठीक है तो scientific research करने के लिए तभी आप उसके उपर scientific discovery कर पाएंगे तो दीखें यह option क्या दिया हुआ है formulation of hypothesis, conducting, experiment, observation, identification of the problem तो सबसे पहले जरूरी है scientific discovery के लिए कि आपके पास एक problem हो problem होगी तो फिर दूसरे number पर आप देखें, first number पर आता है identification of problem जब problem identify कर लेते हैं फिर हम hypothesis बनाते हैं है ना फिर हम experiment करते हैं और फिर हम उसको observe करके अपने conclusion लेकर करके आते हैं तो हमने अपनी experiment book में भी आपके लिखते होगे ना science के जो experiment करते होगे तो सबसे पहली चीज़ जरूरी किया है problem को identify करना तो first option हो जाएगा fourth option जो है इसका सही होगा identification of the problem तो मैं सिर्फ उस सही पर mark कर देते हैं तक आपको confusion ना हो right अच्छा इस दोरान जब हम ये lecture सुन रहे हैं आपको कोई भी doubt आ रहा है तो आप मीचे comment box में लिख सकते हैं ग्रूप है उसको join कर सकते हैं directly मुझे Instagram या फिर अपनी app है उस पर भी option है चैट का तो आप मुझसे बात कर सकते हैं जो भी आपका doubt है career related हो कुछ भी okay next है इसमे the correct sequence followed by teachers while teaching a chapter of literature literature साहित में जब एक teacher chapter पढ़ा रहा है teaching कर रहा है किसी chapter literature तो क्या correct sequence होनी चाहिए है अब देखा है अपने school में तो जो होता है न वह अदग चीज़ है but काईदा क्या कहता है school में तो literature में यह होता है teacher आगे question answer mark करवा के चला जाता है यह लिखवा के चला जाता है है यह होता है मेरे साथ तो यह हुआ आप अपना बताईएगा ठीक है अभी देखे sequence क्या है अगर आप बनेंगे कभी literature के teacher तो आपको क्या ध्यान रखना है इसलिए तो हम पढ़ रहे हैं teaching aptitude यहां पर बोल रहे है reading of the lesson by student teacher giving question answer of the lesson reading of the lesson by teacher teacher gives summary of the lesson तो जब कोई literature का chapter आप पढ़ा रहे हैं तो सही sequence क्या होगी देखे अब decode करते हैं सबसे पहले teacher आ करके क्या करता है जो भी lesson पढ़ाने वाला है उसके बारे में धोड़ी बहुत बाते पताता है ताकि एक base बने है ठीक है फिर teacher read करता है खुद read करता है lesson को read करवाता है student से और फिर जाकर के question answer with discussion निकालने की कोशिश करते हैं तो correct sequence क्या हो जाएगी dcab मतलग क्यो option number 2 ऐसा नहीं है कि खुद जाकर वस question answer दे दी और बात खता no ठीक है agree agree करते है या नहीं आप comment में जरूर लिख करके बताईगा next question है यहाँ पर arrange the following major scientific achievement of India in chronological order तो यह जो कुछ scientific achievement इंडिया के दिये हुए हैं उनको chronological order मतलब year wise मतलब की पुराने से लेकर के नए में हमें काल करम के अनुसार उनको arrange करना है तो हारा कि इंके teaching attributes से related नहीं है तो लगभग एक GK की तरह का question है ना general knowledge का question है but दिया हुआ है तो करना है solve चली करते हैं ठीक है तो सबसे पहले जो है हमारी launch हुई है first satellite right क्या नाम है उसका comment box में लेकर के बताएं जल्दी से फिर मैं आपको यह decode कर लेते हैं पहले इसका answer फिर उसका नाम बताते हैं वह हमने launch की थी 1975 में India's first satellite तो सबसे पहला option हो जाएगा यह 1975 फिर आया हमारा super computer पर्रम वह आया है 1991 में तो पहला option हो जाएगा B फिर है a then Mars orbit mission हुआ था that is 2013 में और चंद्रयांस अभी को मालू में चंद्रयां 2 हुआ है 2019 में तो option क्या हो जाएगे B A C and फिर D मतलब की yes option number first और first हमारी satellite का क्या नाम है आर्यवर्ट आपको नाम याद रिखना है आर्यवर्ट ओके चलिए next आगे बढ़ते हैं next question है हमारे पास in the school curriculum the study of social sciences start at the तो हमारी जो schooling की अलग-अलग जो stages है elementary stage है middle stage secondary stage secondary senior secondary stage इन में से किस stage में social science पढ़ाना start कर दिया जाता है just थोड़ा-थोड़ा information देना स्टार्ट कर देते एक knowledge देना कि यहां यह वी एक area है इससी के बारे में हमें पता होना चाहिए और विसी बात है elementary stage जो की first से लेकर के fifth तक हम मानते हैं right elementary stage मतलब की प्रात्मिक चरण जो है उसमें social science का एक idea curriculum में देना start कर दिया जाता है हाला कि वो एक separate subject नहीं होता है पर हाँ वो कहते हैं EBS environmental science उसी में इसके थोड़े-थोड़े chapter include कर दिया जाते हैं फिर बात आती है which of the following is considered as a formative assessment in mathematics classroom तो formative assessment मैं आपको बता देती हूं वो assessment होते हैं जो ongoing हैना मैंने बहले भी classes में समझाया हुआ है formative assessment और summative assessment summative assessment मतलब कि एक पूरे duration में जो आपने पढ़ा है उन सब को assess करना उसका test लेना ठीक है बट बीच-बीच में एक छोटे-छोटे जो आपकी class test होते हैं हैना कभी मैडम ने quiz करवा लिया कभी surprise test ले लिया वो सब क्या है formative assessment होते हैं ठीक है और जो आपकी main exam होती ही term one term two वो सब क्या है वो आपके summative assessment में आते हैं तो इन में से कौन सा holiday homework होगा क्या नहीं final year exam तो summative है holiday homework भी summative है middle term exam भी summative है तो pop quiz जो है वो formative है हैना on the go कभी भी ले लेती है मैं यह ठीक है तो pop प्रश्ण उत्तरी हिंदी में इसका सही answer next चलते हैं बात करते हैं in which of the following film and empathetic portrayal of Delhi's EWS student is film तो यह एक film है जिसमें empathetic एक कहानी बताई गई Delhi के एक EWS student की तो वो कौन सी कहानी है वो film कौन सी है actually मैं यह पूछा जा रहा है मुझे काफी research करने के बात पता चला ready studies का नाम है क्या नाम है film का ready study जो की Delhi के एक EWS student के उपर film आई गई थी ठीक है राइट फिर पूछा जा रहा है आपसे हाँ पर question की the dash explain the broader aim and objective of teaching social science as a part of school curriculum dash explain the broader aim and objective इनमें से कौन सी टर्म है जो social science teaching की broader aims और objective को दर्शाती है मतलब की aim मतलब की लक्ष व्यापक लक्षों और objectives को दर्शाती है तो आपको यह चीज ध्यान रखना है कि aim and objective एक हम कह सकते हैं कि छोटी टर्म है जो कि किसके अंतर गताती है किसके अंतर गताती है यह goals के अंतर गताती है किसके अंतर गताती है goals तो curriculum goals explain the broader aim and objective of teaching social science यह आपको द्यान रखना है पाठिक्रम के जो लक्ष है उसके अंदर broader aim and objectives आएंगे option number 4 जो है यहाँ पर सही होगा फिर next question की तरफ चलते है और यह question हमने पहले भी discuss किया था exam के पहले और देखिया यह आ भी गया था which of the following is the main reason of fear of mathematics among students mathematics से जो students डड़ते हैं डरते हैं वो क्यों डरते हैं actually mathematics is not interesting इंट्रेस्टिंग महीं है इसलिए student cannot relate classroom mathematics with their lives जो पढ़ रहे हैं उसको real life में relate नहीं कर पा रहे हैं कि अब trigonometry पढ़ लिया तो use कहा है trigonometry का हर एक बचल मुझसे यही पूछता है ठीक है मैं इतना पढ़ते हैं हम लोग कहां इसका use हो रहा है चलिए कुछ area निकालना हो कुछ angle निकालना हो basic angle है न तो हो जाता है क्योंकि हर कोई तो architecture पढ़ नहीं रहा है तो trigonometry कहां कहां use हो रही है उनको पता नहीं है ठीक है mathematics teachers have no subject knowledge mathematics की टीचर के पास कोई knowledge नहीं होता है mathematics is logical इसलिए बच्चों को उससे डर लगता है तो obvious सी बात ही student जो है इसका practical use अपनी life में नहीं देख पाते हैं ठीक है अपनी life में वो जो भी कर रहे हैं उसमें directly match को relate नहीं कर पाते हैं इसलिए बच्चे match से डरते हैं अगर आप उनको reality में जो concept आपने सीखे हैं उनको correlate करना सीख जाएंगे match विल भी fun right but वो बड़ा difficult होता है okay next which aspect of let me yes which aspect of language are इन में से कौन से option मैं से जो कुछ terms दी गई है वो language से जुड़ी हुई है अब यह कहते हैं मुझे बड़ा बुरा लग रहा है कि इसमें कुछ options गलत हैं right तो मैं आपको सही option बताते हूं गलती हैं निकाल ले हम यहां नहीं बैठे हैं तो सही option इन सभी मैंसे हैं semantic, phonetic and graphic ठीक है option number two semantic जो होता है वो language में meanings related होता है phonetic language के pronunciation से related होता है and graphic जो होता है वो written से related होता है ठीक है इतना आपको ध्यान रखना है चलिए आगे बढ़ते हैं और next question है हमारे पास again it's kind of a gk question है नो यह कोई teaching aptitude से related नहीं है इसमें कोई teaching skill जैसे चीज़ नहीं है it's just like a gk okay तो यहां पर list one और list two दी है कुछ famous invention दिये है और उन invention को जिन scientist नहीं किया हमको match करना है तो बड़ी सीदी सी बात है Raman effect जो है CV Raman ने दिया है और ग्रीन revolution MS Swaminathan इन्होंने इसको प्रपोश किया था then atomic theory जो है वो है just a second let me remove this yes right so Raman effect CV Raman green revolution MS Swaminathan atomic theory जो है वो है हमारे जे एच भाबा जो की atomic हम कह सकते हैं कि physics से related है और क्रिस्टोग्राफी डाट इस JC Bose okay next चलते है next to be it's a kind of a g kind of question right so next question है हमारा यहां पर हमें कुछ books के नाम दिये गए है और autobiography है actually यह और किस person से यह related ही हमें decode करना है तो unbreakable जो है actually it's a autobiography of Maricom है न तो A24 option में अगर हम देखे क्योंकि यहां पर बहुत ज़्यादा congested है तो A24 और एक ही option है तो सभी option हमें decode हो गए test of my life that is for Yohraj Singh उनकी है यह autobiography then C की बात करें that is playing to win autobiography of Sainer नेवाल and golden girl किसी कहा जाता है पीटी उशा को तो option number 4 जो है वो सही option होगा next चलते है next question है हमारा यहां पर right so if a teacher is trying to help learner to locate and collect relevant information compare contrast analyze relation between the whole and apart by using craft actually में क्या हो रहा है कि अगर एक teacher अपनी class में एक art या कुछ craft का use कर रही है कुछ information समझाने के लिए या कुछ concept समझाने के लिए ठीक है और उस art या उस craft को रिलेट कर रहे हैं जो topic पढ़ा रहे हैं उससे right तो वो relevant information भी दे रही है वो compare भी करवा रही है वो difference contrast भी बता रही है वो analyze भी करवा रही है है ना तो इस दोरान teaching के दोरान वो क्या develop करना चारही है उनके अंदर क्या वो information processing skill develop करना चारही है सूचना कि भई जो भी चीज आपके सामने उसको आप कैसे relate कर रहे है that is a processing कोई भी information आप computer को देते हैं तो उसको process करता है उससे related अलग-अलग information निकाल के आपको देता है क्या ये develop करवाना चारही है social skill develop करवाना चारही है reasoning skill develop कराना चारही है inquiry skill जब हम किसी भी चीज को compare contrast analyze कर रहे होते हैं तो वहाँ पर information की processing हो रही होती है तो यही teacher बच्चों के अंदर develop करना चाहता है option number one is the right answer अब बात करते है next question की यहाँ पर यह भी एक टेक्नीक दी हुई है right just a second okay यहाँ पर पुचा गया है dash based learning can be conductive tool for acquainting student with various aspect of social realities integration perspective from different discipline in investigating the cause of problem and in thinking about the relevant social action तो किस तरह की learning बच्चों के अंदर किसी भी social issue या कोई भी reality है उसको लेकर के job group का लेकर क्याती है है ना क्या-क्या वो एक हम कह सकते हैं कि subject जो है वो किस-किस तरह की feeling उसके अंदर हो सकती है किस-किस तरह की चीज़े उसको situation में जहलनी पड़ सकती है social actions देखने को मिलती है है ना तो क्या simulation होगा तब role play होगा तब poster making या issue तो यहां पर सही option होगा role play क्या होगा role play role play में हम क्या करते है किसी एक character को play करते है है ना तो माल लीजी कोई story है वहाँ पर तो आप story के अलग-अलग character बन गए तो वह क्या होगा role play होगा तो आप वह जो character है जिस problem को जेल रहा है उसको जादा अच्छे से समझ पाते हैं है ना तो role play का सही answer होगा next यहाँ पर पूछा गया है student is drawing an outline using a lid pencil एक बच्चे ने एक drawing बना दी है drawing के outline बना दी है then she wets the tip of the watercolor pencil with a wet brush presses it on two paper repeat with lots of dots to color in fill up your outline she is using dash technique तो यह किस तरह के drawing है यह आप से पूछा जा रहा है जिसमें एक बच्चे ने pencil से outline बना दी है और उसके अंदर वो colorful dots से उस drawing को complete कर रहा है ठीक है तो क्या यह pointillism है यह pitch of salt है यह glossy effect है यह emboss है और विसी बात है it's a pointillism आपने देखा होगा ने dots बना करके एक drawing complete कर दी जाती है हो सकता है वो dots same color के नहीं है different color के भी हो सकते है इसलिए different color के होते हैं तो उसमें shade से पूर्य picture उभर करके आता है ओके next question that is fourth question और यह जो fourth question है that is yes theatre is an excellent medium for all of the following except theatre एक excellent medium है उत्करश्ट माध्यम है किस चीज का इन में से एक चीज को छोड़ करके है न तो वो जो एक चीज थेटर नहीं दर्शाता है थेटर में नहीं होती है वो आपको ढूणना है है न तो expression of exploration of self in relation to other अपने खुद की संबन में अपनी खोज करना है न तो हम जब theatre करते हैं नाटक करते हैं है तो हम अपने आपको भी explore कर पाते हैं यह तो थेटर का एक बहुत बड़ा एम होता है बच्चों से थेटर इसी ही कराए जाता है ताकि वो अपने आपको self explore कर सके और self express भी कर सके तो development of understanding of the self दोनों ही थेटर के main aim होते हैं फिर पुछ रहें a tool for enhancing the prestige of school on special location क्या अपनी अपना लोहा मनवाना मतलग की special location पर school की prestige को बढ़ाना प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए किया जाता है और फिर फोर्थ भी सुन लेते हैं development of critical empathy towards the natural physical and social world तो प्राक्रतिक बोतिक और सामाजिक दुनिया के प्रति आलोचनात्मक सहानुपोती का विकास करना critical मतलब balanced है ना ऐसे नहीं कि बिल्कुल कुछ गलात है सही और नहीं है तो है ही critical balanced आलोचनात्मक तो वन टू और फोर तो थेटर के हम क्या सकते मेन एम में से होता है बड़ यह इस्कूल की प्रेस्टीज बढ़ाना इसलिए थेटर नहीं किया जाता है एक्चिलिए अगर कोई करवाता है तो वो गलत है है ना तो थर्ड ऑप्शन जो है वो हम यहाँ पर चूस करेंगे क्योंकि accept पूछाए को छोड़ कर फिर बात आती है हमारी next four questions की और यहां पर हमार परिग्राफ बताते हीं कि यह है क्या दिग्य scripture एक concept होता है हमारे पास यह परिग्राफ आपके सामझे इगेशन इंटीग्रेटज एजुकेशन होती क्या है अ समा वेश करना समावेशना करके हम कहाँगे कि इंटिग्रेट करना मतलब कि जोड़ना अब यहाँ पर बात हो रही है इस परेग्राफ में आर्ट इंटिग्रेशन इन एजुकेशन तो एजुकेशन ले अगर आपकी क्लास में कोई भी सब्जेक्ट आपको पनाया जा रहा है चाहिए वो साइन्स ही क्यों ना हो उसको अगर थोड़ा सा आर्ट से जोड़ दिया जाए तो वो आपके लिए जादा इफ्रेक्टिव हो सकता है बच्चों को चीज़े और जादा अच्छे से समझ में आ सकती है फोर एग्जामपल अगरा आप कोई भी कॉंचप पढ़ रहे है साइन्स का मान लीजी फोटो सिंसेशी पढ़ रहे है या आप वोलकन ओ इरक्षन ही पढ़ रहे है अगर आप उसका मॉडल बना ले एक तरीके का आर्ट है वो तो अगर आप उसका मॉडल बना के फिर बच्चों को समझाते हैं तो अब्विस सी बात है कि उनको जल्दी समझ में आएगा क्योंकि उनके सामने कुछ कॉंक्रीट चीजें रखी हुए है एफ्ट्रेक्ट नॉलेज नहीं है कि हाँ ऐसा होता है बस दिमाग में बाते चल रहे हैं उनके सामने फिजिकली कुछ चीजे प्रेजेंट है तो वो देख करके आसानी से समझ सकते हैं बस यही इस पेरेग्राफ में बताया गया है कि आप क वोई भी सब्जेक्ट पढाने जा रहे हैं ठीक है इन सब्जेक्ट को अगर आप आर्ट से जोडते हैं तो उससे बच्चों की अंडिस्टेंडिंग बढ़ती है और और आट इस कॉल्लिस्टिक और दा कम्प्लीट लर्निंग अर्ट प्रोवाइड लेंग्वेज फोर एक् आप्स जैसिके हमने कई गार बार की शोलर सिस्ट्रम पढाते हैं तो बत्चों को अलग अलग प्लैनिट बनासे तो वह सब्सक्राइब बीच में खड़ा रहता है बाखी बच्चे गूमते रहते हैं उनकी आसपास बलते हैं हम प्लैनेट हैं हम पास में गूम रहे हैं तो मैं मरक्यूरी हूँ वीनुस हूँ इस तरह से ठीक है तो यह समझ गए होंगे मेरे ख्याल सी किस तरह से आर्ट को हम अपनी किसी भी क्लास में इंक्लूड कर सकते हैं अब आगे बात आती है यहाँ पर कि इससे फाइदे क्या क्या है तो आप इंटीग्रेटिड करिक्यूलम कें प्रोवाइड means to bridge content of different subject in logical learner-centric and meaningful way तो logically भी हम समझ पाएंगे content को learner-centric भी हो जाएगा यूकि बच्चो का involvement बढ़ जाएगा और बहुत मेनिंफुल भी हो जाएगा such as mathematics, science, social science and language and their abstract concept can be correlated तो इन सभी concept को हम एक साथ correlate कर पाते हैं link कर सकते हैं और concretized, concretized मतलब की एक physical form देना जिसे पच्चे observe करके और अच्छे से समझ जाए उस बात को learned effectively with the art at the center, learning by these methods holistic, joyful and experiential तो यह complete learning होती है, बच्चे खुश भी बहुत होती है, experimental form में होती है तो बच्चों को जल्दी समझ में भी आता है ठीक है, तो यह also list paragraph का जिस्ट था हम कह सकते हैं, अब बात करते हैं कोश्चन की, तो art integration refer to art का education में integration से हम क्या समझते हैं तो integrating art as a co-curricular area of study for every child, क्या यह होगा, using art as compulsory curriculum subject in school, combining art with the teaching of different curricular area, making art a subject available for free time, अब बात है, combining art with the teaching of the different curricular area, अलग अलग subject जब पढ़ा रहे हैं और उसमें हम art को जोड़ दे, वही क्या है, art integration, तो option number 3, इसका सही answer होगा, question number 2 की तरफ चले अगर, right, the next question है, which among the following are the true about art education, right, तो यहाँ पर देखे, यह सब paragraph में ही आपके present है, अभी हमने देखा paragraph में, that art, जब भी हम use करते हैं, तो in art integrated curriculum, art become the basis of classroom learning, यह सीधी सीधी line यहाँ पर, दी हुई है, right, दूसरी बात यहाँ पर दी हुई है, art provides language for explanation, ठीक है, तो जिन concept को आप पहले ऐसे abstractly explain नहीं कर पा रहे थे, अब जब आप art use करेंगे, तो आप easily उसको explain कर पाते हैं, तो यह सारी चीज़ें यहाँ पर हमें दी हुई है, अब जब धिहान से word to word पढ़ेंगे, तो आपको सारी answer मिल जाएंगे, ओके, next question की तरफ बढ़ते हैं, next question है यहाँ पर, yes, question number 3, an art integrated curriculum can provide means to, means to bridge content of different subject in, right, तो यह direct यहाँ पर एक statement है, उसको fill करना है, यहाँ पर दिया हुआ भी है, यह statement, आपको मैं बता देती हूं, all subject mathematics and their abstract concept, art and center of the curriculum help clarifying concept, art integrated curriculum can provide means to bridge content of the different subject in, logical, learner centric and meaningful way, तो यह तीन option हो जाएंगे, BCD line से, BCD मतलब की option number 4, next ही चलते हैं, next question की तरफ जहां हमारी question हो गए, तो यह ता हमारा teaching aptitude का पूरा, NCEET का, NCEET 2023, sorry, not 2022, 2023 का teaching aptitude का portion, इस वीडियो को आप अगर देख रहे हैं, तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कीजिए, अगर paper आप देखना चाहते हैं, direct access करना चाहते हैं, तो नीच यो description में लिंक है, आँसे जाकर करके देख सकते हैं, thank you so much, जल्दी मिलते हैं, नेक् तो प्लबता हैं, आपॉस्च आप!